तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं sabudana khichdi. तो यहाँ पे मैंने ये मोटे वाले साबूदाना इस्तेमाल किया है। इसे मैंने सबसे पहले दो से तीन बार साफ़ पानी से धो लिया था और इसे मैंने रात भर पानी डाल के भिगाने के लिए रख दिया था। यहाँ पे पानी जो है वो साबूदाने के लेवल तक ही मैंने पानी डाला था इसको भिगाने के लिए। पानी बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं डालना है, नहीं तो sabudana खिचड़ी हमारी खिली खिली नहीं बनेगी। अब हम कुछ सामग्री इकट्ठा करते हैं बनाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कुछ करी लीव्स लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, हरी मिर्च एक ली है, एक आलू लिया है कच्चा, इसके छिलके उतार दिए हमने, और एक मीडियम साइज़ टमाटर लिया है जिसके छिलके जो है मैंने उतार लिए हैं, क्योंकि छिलके जो है वो मुंह में आते हैं इसीलिए। एक मुट्ठी भर हरा धनिया लिया है और आधा कप पीनट लिया है। इसे मैंने रोस्ट किया है, ड्राई रोस्ट किया है, तेल नहीं डाला था। अब हम अदरक को बारीक चॉप कर लेंगे, हरी मिर्च को भी बारीक चॉप कर लेंगे। आलू को हम मीडियम साइज़ में कट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कट करना है। यहाँ पे मैंने सभी को चॉप कर लिया है। अब हमने जो पीनट्स लिया है उसे हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको बारीक नहीं क्रश करना है, बस हल्का सा इसको ऐसे दबा के और इसको थोड़ा बाइट साइज़ ही रखना है। तो यहाँ पे मैं इसको क्रश करके ले लूँगी। अब हम गैस के ऊपर एक नॉनस्टिक पैन को गरम करने के लिए रख देंगे। पैन हमारा गरम हो चुका है, इसमें हम डालेंगे दो से तीन छोटे चम्मच घी। घी गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। अब हम डालेंगे इसमें बारीक चॉप किया हुआ अदरक और इसी के साथ में हम हरी मिर्च भी डालेंगे कटी हुई। अब हम इसमें डालेंगे करी लीव्स और इसे हम एक दो मिनट ऐसे चलाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ आलू। तो यहाँ पे आलू मैंने बहुत बारीक भी नहीं कट किया है और बहुत मोटा भी नहीं कट किया है, क्योंकि हमारे आलू कच्चे हैं तो इसमें पकने के लिए टाइम लगेगा इसे। तो इसे भी हम चलाएंगे और इसे हम थोड़ी देर ढक के पका लेंगे ताकि आलू जो है वो अंदर से अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू जो हैं वो बाहर से थोड़े से क्रिस्पी हो गए हैं और अंदर से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर। इसी के साथ में हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच नमक डाला है। टमाटर सॉफ्ट होने तक हम इसे पकाएंगे। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे साबूदाना। तो यहाँ पे साबूदाना मैंने दो कप लिया था।
अब हम इसमें डालेंगे हमारे रोस्टेड पीनट्स और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा काली मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पे मैं आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही झटपट बन जाती है बिना ज़्यादा झंझट के और सुबह में आप ये आसानी से बना के बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनती है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम थोड़ी देर ढक के पकाएँगे लो फ्लेम पे, ताकि साबूदाना जो है वो हमारे अंदर से पक जाए। तो यहाँ पे कब करीब तीन से चार मिनट हो गया है। साबूदाना को हमने थोड़ी देर ढक के पकाया था तो साबूदाने के कलर जो हैं आप देख सकते हैं थोड़े से चेंज हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस और इसे हम मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये हमारा टेस्टी सा यम्मी सा sabudana khichdi बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।